देश वासियों के नाम संदेश का मन आज कितना अधीर है सोचो हमारे देश के सेने में कैसा तीर है सोचो हमारे देश के सीने में कैसा तीर है कोशिश करो यह जानने की देश क्यों है गिरा हुआ कोशिश करो यह जानने की देश क्यों है गिरा हुआ दुनिया का जो सरताज था वो आज क्यों पिछडा हुआ बरसों से बाड़ें खा रही है देश की हरियाली को, व्याकुल व्यतित इस देश के जन खोजते खुशिहाली को, सब एक होकर नश्ट कर दो, स्वार थी रखवालों को, जो हो अटल सच्चाई पे खोजो नहें खुशहालों को, जाती धर्म के नाम पर इस देश के टुकडे हुए, अब लक्ष केवल एक अपने देश का उतकर्ष हो, जाती धर्म हो कोई पहले देश भारत वर्ष हो, मुश्किल से आई देश की पतवार सच्चे हातों में, मिल जू के इनका साथ दो, मत आओ जूटी बातों में, मत आओ जूटी बातों में, राजीव दिक्षित भाई जैसे देश भक्त मिल जाएंगे, उजडे हुए इस चमन में, हम फिर से सौरब पाएंगे, बंधू एक बात कहना चाओंगी, कि राजीव भाई दिक्षित जैसा, नो जवान युवा, आज नहीं कम से कम मेंने, साथ आठ साल पूर्व, आजादी के आलंद के बारे में, और पेप्सी, कोको कोला के बारे में बहुत सुना, ऐसे हमारे एक नविवक समाज में आ गया हैं, हज़ारों नविवकों को जोड़ रहे हैं, इसलिए एक बात कहते हुए, युवा सक्ती वह सक्ती है, जब चाहे ब्रह्मान हिला दे, युवा सक्ती वह सक्ती है, प्याले में तुफान उड़ा दे, युवा सक्ती वह सक्ती है, प्याले में तुफान उड़ा दे, युवा सक्ती वह सक्ती है, दम भर्दे भरी जवानी में, युवा सक्ती वह सक्ती है, आग लगा दे पानी में, युवा सक्ती वह सक्ती है, आग लगा दे पानी में, बंधुओं, राजिव भारी, युवा ह होस में हैं और साथ में होस को लेकर बैठे हैं तो मैं समझती हूं कि देश का उस्थान जरूर होगा धनिवाद पहन साध्वी जी के चर्णों में नमन करते हुए आज का कारिक्टर में शुरू करते हैं मैं एक छोटी सी बात आप लोगों को बता देना चाता हूं कि राजीव भाई जिसके लिए चर्चित और प्रशिद्ध हैं वो हम सब जानते हैं राष्ट्री चेतना राष्ट धर्म और राष्ट चिंतन उनका गहन विशे रहा है उस पर उनकी सूक्ष्म सोच रही है हर एक सम प्रश्या के बारे में और उसके बाद अब उन्होंने स्वास्ति के लिए भी जो सूक्ष्मता से उन्होंने गहन अध्यान किया है और वो हम तक अपनी बात रख रहे हैं तो इन दोनों चीज़ों को मैं जोड़ना चाता हूं राजी भाई जिस राष्ट चिंतन का प्रतिन गिरी हैं मैं यह नहीं कहना चाहता है कि हम केवल नकारात्मक रूप से देखें लेकिन जब देखेंगे कि नकारात्मक चीज़ें ज्यादा बढ़ी हैं हमारा परिवाल टूटा है भाई भाई को धोका दे रहा है व्यापारी व्यापारी को धोका दे रहा है अपने ही लोग आपके दर्द को समझे बगर घर से भाग रही हैं यह सारी समस्यां इतनी ज्यादा हम लोगों के सामने हो रही है कि हम इसका समाधान ढून नहीं पा रहे हैं तो ऐसा मैं राजीर दिक्षित भाई से पूछना चाहता हूं कि ऐसा कफ पित और वाद का ऐसा कौन सा प्रकोप हु होंगी जब आग भट ने इस चीज़ को लिखा लिगन ऐसा दूरदर्शी व्यक्तित्व निश्चित रूप से कहीं कुछ सूत्र लिखा होगा जो जिसको राजीर दिक्षित समझ सकते हैं तो मेरी कोशिस यह होगी कि वो स्वास्त के साथ वो हमारे समाज के स्वास्त के लि वो किसी तरह का रकम या किसी तरह की राशी वो नहीं लेते हैं और इनका पूरा का पूरा जो यह आंदोलन है वो सेवाश्रम में इनका जो ट्रस्ट है उस पे चलता है और वहाँ वो जमीन से जुड़ी हुई चीज़ों को वो महत्व देते हैं उन लोगों को बढ़ावा जैसे उसने पहली दिन कहा कि कुमारों के लिए और खादी बनाने के लिए उन्होंने एक बहुत अच्छा काम वहाँ पे सेवागराम में किया है और सेवागराम से अभी खादी के कपड़ियां आ चुके हैं तो मेरी गुजारिश आप लोगों से है कि पूरा का पूरा भाई को नहीं जा रही है यह रासी उन गरीबों को जा रही है उन जोलाहों को जा रही है जो इसके कारवद्ध हैं धन्यवाद परम पूजनिय साध्वी जी को वंदन आज मैं आपसे बागभट जी के अश्टांग हिर्दयम शास्त्र की एक बहुत महत्तुपूर अध्याय की बात करना चाहता हूँ जिसकी तरफ प्रदीब भाई ने इशारा ही कर दिया मैं खुद ही उसकी आज बात ही करने वाला था उन्होंने कह दिया तो अच्छा ही हुआ कि हमारे शरीर में बात पित्त कफ की इस्थती अगर सम है तो हम जीवन भर निरोगी रहते हैं और निरोगी शब्द की जब मैं बात करता हूं तो आप बागवट जी का जो निरोगी शब्द है वो शरीर से भी स्वस्थ और मन से भी स्वस्थ और मन के बाद एक और इस्तिती होती है चित्त की वहां भी स्वस्थ तो आप मन और चित्त और शरीर तीनों इस्तर पर स्वस्थ हैं ये उनकी भाशा है निरो वाले हैं समाज को देने वाले हैं तो इसलिए वो कहते हैं कि आप अगर स्वस्थ हैं ये तवी संबब है जब वात पित्त कफ आपके शरीर में सम है सम होने के माने जितना बात चाहिए उतना है जितना पित्त चाहिए उतना है जितना कफ चाहिए उतना है वात पित्त कफ तीन की बात है अगर ये नहीं है शरीर में तो आप शरीर से काम ही नहीं ले सकते बात भी चाहिए पित भी चाहिए कफ भी चाहिए बस उन्होंने ये कहा कि ये सम मात्रा में हो जब जितनी जरूरत है उतने हो जन्वरी का महिना चल रहा है मानलो अभी आजाएगा कल से तो जन्वर जीवन चक्र चलता है उसमें जैसी जैसी जरूरत हो उतना वाद पित्त कफ होता रहे तो आपके लिए सबसे अच्छा और अगर ये जरूरत के हिसाब से कम जादा होता है नहीं मिल रहा है तो बहुत ही खराब तो आप रोग ही रोग में डूबेंगे ये है जो महत्त की बात स से ही रहे उसके लिए उन्होंने एक अध्याय लिखा पूरा अध्याय लिखा उसका नाम है दिन चर्या दूसरा एक अध्याय लिखा उसका नाम है रितु चर्या एक अध्याय लिखा आहार द्रविका ग्यान माने जो खा रहे हैं उसके बारे में जानना आहार द्रविका ग को तो जो दिन्चरिया वाला हिस्सा है वो अभी तक मैं बात नहीं कर पाया आप से आज मुझे एक दिन मिला तो मैं बात करता हूँ और व्याख्यान के अंत में जो प्रदीब भाई ने कहा वो इसमें जुड़ जाएगा अपने आप दिन्चरिया के बारे में बागवट जी कहते हैं कि सामन रूप से हमारे शरीर की अवस्था के हिसाब से हमें दिन्चरिया तै करने हैं शरीर के हिसाब से सबके लिए ये जर्णल नहीं है ये ध्यान रखना हर व्यक्ति के शरीर के हिसाब से ये बदलती है जैसे मेरे बगल में बाबू जी बैठे हैं तो इनकी दिन्चरेया मुझसे अलग होगी और मुझसे छोटा कोई लड़का या लड़की है, भाई या बहन है उसकी दिन्चरेया मुझसे अलग होगी तो आपकी सुविधा के अनुसार में तीन हिस्से करता हूँ मैंने पहले भी वो तीन हिस्से की है जवानी शुरू होती है 18-19 वर्ष में इस देश में ऐसा माना जाता है बागवट्टी जी के हिसाब से ये बरावर नहीं है आज माना जाता है हमारे 18 साल पर वोट देने का अधिकार आपको मिलता है इसा माना जाता है कि आप में परिपकुता है बागवट्टी जी कहते हैं कि जवानी 13 से 14 साल में शुरू हो जाती है 13 से 14 साल में शुरू हो जाती है पुराने लोग हमारे ऐसा ही मानते थे 13 से 14 साल में युवा अवस्था शुरू हो जाती है तो आप समझ लीजे कि जन्म से लेकर 13-14 साल तक का एक भाग 13-14 साल से लेकर 60 साल तक दूसरा भाग और 60 साल के उपर तीसरा भाग तीन तरह के लोगों की श्रणी बना दी जाए अब इसमें दिन चर्या का ध्यान दिया जाए तो सबसे पहली बात जो आप सबको याद रखनी चाहिए हमेशा कि जो शून्ने वर्ष से लेकर माने पहला दिन का कोई बच्चा है वहाँ से शुरू करके 13-14 साल ये बच्चा जो है कफ के प्रभाव में रहता है ऐसा कहें बच्पन में कफ बहुत होता है शरीर को होता है बच्पन में इसलिए बच्पन में 13-14 साल की उमर तक कि किसी भी बच्चे को या भाई बहन को मैं देखता हूँ और वो मुझे कहता है कि मेरे घुटनों में दर्द है तो मुझे बहुत हैरानी होती है कि ये कैसे आया आना ही नहीं चाहिए बागबटी जी कहते है कि प्रकरती ने एक व्यवस्था बनाई हुई है वो व्यवस्था ये है कि बच्पन जो आपका गुजरेगा वो कफ के असर में होगा कफ जादा होगा जिनको कफ जादा होगा उनको घुटनों का दर्द होना ही नहीं चाहिए कमर का दर्द होना ही नहीं चाहिए हड्डियों में दर्द होना ही नहीं चाहिए उनके बाल गिरने ही नहीं चाहिए बाल बढ़ने ही चाहिए उनके शरीर में कभी भी थकान होनी ही नहीं चाहिए शरीर सोने के लिए ज़्यादा प्रवरत होना ही चाहिए क्योंकि कफ के असर में नीद बहुत आती है तो 14 वर्ष की उमर तक अगर कोई भी भाई या बेहन बेटा या बेटी 8 घंटे से 10 घंटे भी सो रहा है तो भी उसके लिए नुकूली माना जाता है तो कफ के असर में नीद बहुत आती है वात के असर में नीद बिलकुल कम हो जाती है तो कफ के असर में अगर वो बच्चा है तो उसके शरीर की एक तरह की दिन चरिया रितू चरिया है फिर क्या होता है कि 14 साल से उपर लेकर 60 साल तक जवानी मान लीजे तो इसमें पूरा शरीर पित्त के असर में रहता है 14 साल से लेकर 60 साल तर पित्त का असर होगा तो शरीर को पित्त का असर होगा ही ये इतने दिनों में तो इनके लिए एक तरह की रितुचरिया दिन चरिया और तीसरा है साथ के उपर की जब उम्र हो जाती है तो वात के प्रभाव में आ जाता है पूरा शरीर तो साथ के उपर उम्र जिनकी हो गई अब वो मुझे ये कहें कि राजी भाई घुटने दुखर है तो समझ में आता ठीक है भाई स्वाभाविक है आपके लिए हड़िया कमजोर हो रही है बिलकुल स्वाभाविक है ये उतना ही स्वाभाविक है जैसे आपके जीवन में बहुत सारी दूसरी चीज़ हैं स्वाभाविक होती है तो साठ के बाद जब तक आप जीवित है बाद के प्रभाव में है 60 से पहले 14 वर्ष तक जब तक आपकी उमर है आप पित्त के प्रभाव में है और 14 वर्ष से कम आपकी उमर है तो आप कफ के प्रभाव में है तो मैं कफ से शुरू करता हूँ कफ से शुरू करें कि कफ प्रधान जो बच्चे हैं 14 साल तक उनकी दिनचरिया कैसी होनी चाहिए उनके लिए बागवट जी कहते हैं कि ये जो कफ के प्रभाव में बच्चे हैं ये आज से आप मैं आप से माफी भांगते हुए कह रहा हूँ कफ के प्रभाव के बच्चों को जितनी चाहे उतनी नीद लेने दीजिए आप उनको टोका टाकी मत करिए अक्सर मैंने देखा है माबाप की जो टोका टाकी बच्चों के लिए अरे इतनी देर सोता है वो सोएगा ही क्योंकि कफ के असर में है तो आप जबरजस्ती उसको मार के पीठ के उठाएंगे चल पढ़ने को बैठ होमवर्क कर टीचर ने इतना दे दिया अरे वो होमवर्क करके करेगा क्या अगर वो अपने कफ के असर में है वैसी उसकी दिंचरिया रखिए तो बागवठी जी कहते हैं कि जो कफ के असर में है उसको 10 घंटे तक की नीद सुईक्रत है माने 10 घंटे तक वो 24 घंटे में सो सकता है अब ये नीद वो 2 हिस्से में लेता है तो बहुत अच्छा एक हिस्से में ले तो भी चलेगा लेकिन जादा बहतर है कि 2 हिस्से में ले माने रात को 8 घंटे तक सो जाए 9 घंटे तक सो जाए दुपहर को 1 घंटे जरूर सो जाए लेकिन आप अगर कहेंगे कि कफ के असर में जो बच्चे हैं उनमें भी 3 कैटेगरी बनती है 14 से 8 1 कैटेगरी 14 साल 8 साल से 4 साल 1 कैटेगरी और फिर 4 से 1 साल की कैटेगरी तो 1 से चार साल वाली केटेगरी में बागवटची कहते हैं कम से कम सोले घंटे की नीद और चार से आठ साल की केटेगरी में वो कहते हैं कि कम से कम बारे से चौदे घंटे की नीद और बाद में वो कहते हैं जो चौदे साल आठ से 14 तो वो कहते हैं कम से कम 8 से 9 गंटे की नीन तो छोटे बच्चे अगर आपके घर में हैं जिनकी उम्र 14 साल से कम है आप उनको सोने से मत रोखे क्योंकि कफ का असर है और कफ का प्रभाव जब जादा होता है ना तो होता क्या है वो समझ लीजे कफ आप जानते चिकना पदार्थ है इसनिक्द पदार्थ है कफ का मतलब है आपको खासी आए और जो बलगम निकल जाए जो बलगम है न वो ही कफ है ऐसा समझ ले वो इसनिक्द है चिकना है और बहुत भारी है ये गुरू है गुरू मने भारी है हेवी है बहुत हेवी है इससे ज़्यादा हेवी कोई चीज नहीं तो सिनिक्द है चिकना है भारी है गुरू है और जो भारी चीज होती है वो शरीर के ब्लड प्रशर को हमेशा बढ़ाती है हमेशा बढ़ाती है हर भारी चीज हेवी चीज आप कहते हैं न कहते हैं कई बार च जादा है गुरुता गुरुत तो ये जादा है तो वो बढ़ेगा अगर प्लड प्रेशर तो आपके प्लड प्रेशर को कंट्रोल रखने के लिए जादा बढ़ गया तो तकलीफ आ जाएगए तो बॉडीने एक व्यवस्था बनाई शरीर इतने व्यवस्था बनाई कि आप जादा नीद लो ये नीद लेते समय ब्लड प्रेशर हमेशा कम रहता है जितनी देर आप सोएंगे ब्लड प्रेशर या तो सामाने होगा या सामाने से कम होगा जितनी देर आप जगे हुए हैं ब्लड प्रेशर सामाने से थोड़ा जादा हो इसलिए वो जादा देर सोएगा ही आप उसके सोने पर पाबंदी मत लगाओ आप अगर ये महसूस करते हो कि जी 14 गंटे से भी जादा सो राए तो सोचने की बात आएगी उसमें भी 4 साल तक के बच्चे को तो वो भी नहीं सोचना वो 18 गंटे भी सोए तो सोने दोसको और वैसे भी आप महसूस करते हैं आप समाता हैं आपने बच्चे अपने बड़े किये ही है छोटे बच्चे जितने होंगे नीद उतनी जादा लेंगे क्योंकि कफ का असर उतना ही जादा है और जादा कफ को मेंटेन रखना है बलड प्रेशर के लिए इसलिए नीद लेनी ही पड़ेगी बिना उसके होने वाला नहीं इसलिए बच्चपन में नीद जादा तो अब नीद जादा है तो ये कब संबब है ये नीद जादा आप तब ही संबब है जब जल्दी सो जाए माने बच्चों को जल्दी सो ना ही आप बोलेंगे जी कितने वज़े तक सो ना बागवट जी तो ये कहते हैं कि सूर्यास्त होने के दो घंटे के अंदर सो जाना सूर्यास्थ होने के दो घंटे के अंदर सो जाना अब सूर्यास्थ कब हुआ चिन्नई में मान लीजिए छे वजे हुआ तो हर बच्चे को आठ वजे तक सो ही जाना अब यह तब संबब हैं जब आप बच्चों को थोड़ा टीवी से दूर रखें बागवट्टी जी के समय में टीवी नहीं था होता तो उस पर भी कमेंट करते अब यह आ गया पिछले पचास साल में आधुनिक विज्ञान ने इसको दे दिया तो टीवी से बच्चों को दू रखें ताकि उनके सोने की कमी ना आए टीवी देखने में आजकल बच्चे 11 वजे तक 12 वजे तक जगते हैं तो उनके नीद में कमी आती है नीद में अगर कमी आएगी तो कफ के असर में नीद अगर पूरी नहीं लेंगे तो फिर कफ बिगड़ेगा और यह बिगड़ा चुड़ चुड़ा बच्चों को अगर नीद पूरी नहीं लेंगे इसको ध्यान रखे तो उनमें चुड़ चुड़ापन आएगा गुस्सा भी आएगा और चुड़ चुड़ापन और गुस्सा उनमें है तो वो आपकी कोई बात नहीं मानेंगे आप उनको लाख जो है निरेंतिर्त करता मस्तिष्क कफ के प्रभाव में हैं कफ बिगड़ा हुआ है सुद्रा हुआ नहीं है क्योंकि नीद पूरी नहीं ले रहे हैं तो यह तो संकट आने वाला तो अक्सर घरों में यह समस्या मैं सुनता हूं वो कहते राजी भाइग बच्चे हमारी सुन सुनेंगे तब तक नहीं जब तक नीत पूरी नहीं हो रही है आप उनकी नीत पूरी होने दीजे आठ गंटे-9 गंटे की-10 गंटे की नीत पूरी फिर देखिए वो कितने अच्छे से सुनते हैं अब मैं आता हूं जो आपने प्रश्ण किया जब आदमी कफ के असर में होता ह कोई भी बच्चा हो तो भी बढ़ा हो तो भी कफ की असर में जब भी होगा चिप्टठ्ठ होगा गुश्यल होगा क्रोधी होगा लड़ने को हमेशा तियार होगा और बहुत कफ अगर उसका बिगड़ा हुआ है तो वह ऐसा ही होगा जैसे कल बेन ज़िर बुट्टो को गोली मार सकता है अगर उसका कफ इतने थी वरता पर है बिगड़ा हुआ गोली मार सकता है बम मार सकता है कि सी के खून को निकलते देख उसके कफ को शांती आती है मन में उसके संतुलन आता है तो कफ जो है के लोग हैं दुनिया में वो कफ के असर में ही सारे अपराद करते हैं लेकिन कफ बिगड़ा हुआ है और इसी कफ का असर है कि प्रेम भी बहुत पैदा होता है बहुत प्रेम पैदा होगा इसी कफ के असर में आप किसी छोटे बच्चे को देखते ना आपके दिल में अत्यंत तो प्रेम पैदा हो जाता है, वो कफ का असर है, कफ प्रेम भी पैदा करता है, और कफ आदमी को जहरीला भी बना देता है, महत्तु की बात है कि कफ जब तक नियंत्रण में हैं, तो प्रेम भाव पैदा करेगा, सद भाव पैदा करेगा, और जब ये बिगड गया, निकल गय बाहर तो ये खतरनाक से खतरनाक चीज़ें बता देगा अब मैं आपको बागवट्टे की बात छोड़कर मेरी बात एक जोड़कर सुनाता हूं तो बहुत अच्छे से समझ में आए आपने कई बार अखवारों में पढ़ा होगा नियूस पेपर में मैगजीन्स में पढ़ा ह कि दुनिया में सबसे खराब बच्चे अमेरिका के हैं अटीनिया में सबसे खराब अख्राब ही का कोई लिमिट यह आपने अक्सर न्यूस्पेपर पढ़े हैं कि हाई स्कूल के बच्चे जेब में से रिवॉल्वर निकाला और पट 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 टीचर को मारा अपने पडूसी को मारा इसको मारा और अंत में खुद को मारा अमेरिका की मुश्किल से कुल आवादी 27 करोड है इस में से लगबग 3 करोड के आसपास बच्चे हैं ऐसा वो कहते हैं इन 3 करोड बच्चों में 30 लाख जेल में बंदे हैं जेल में बंदे हैं और जिनकी उमर 14 साल की 12 साल की 11 साल की 10 साल की ऐसी उमर के बच्चे जेल में बंद सब्सक्राइब कर रहे हैं इन सभी देशों में जो ठंडे देश माने जाते हैं बच्चे सबसे ज्यादा बिगड़े हुए आपको सुनकर रहानी होगी अमेरिका यूरोप के देशों में सबसे ज्यादा जो अपराद हो रहे हैं उनमें लगवग 65 से 70 प्रतिशत अपराद बच्चे कर रहे हैं बच्चे जिनको हम 14 साल तक की उमर का मानते हैं वो कर रहे हैं परिणाम क्या है बिगड़े हुए कफ के प्रभाव में हैं वो सब बच्चे बिगडे हुए कफ के प्रभाव में जो भी रहेगा हिंसा ही करेगा अहिंसक हो नहीं सकता कफ जैसे ही बिगड़ता है तो हर तरह के निगेटिव विचार और बुरे विचार शरीर में आएंगे अब वो शरीर की एक स्वाभाविक क्रिया है इसको रोकना है तो कफ कम करो बिगड़ने मत दो और कफ बिगड़े नहीं तो बागवट जी कहते हैं इसकी सबसे अच्छी अचूग दवा है भरपूर नीद लेना मुफत का इलाज है बिगड़े हुए कफ को सुधारना है कंट्रोल में ये बड़ों के लिए भी मैं कह रहा हूँ क्योंकि आगे आपको भी समझ में आएगा कि आपके शरीर में अभी अगर कफ की इस्ति बिगड़ रही है तो भरपूर नीद लेना शुरू करिए कफ अपने आप आपका कंट्रोल में आ जाएगा क्योंकि शरीरी कर रहे थे कि आजकल बच्चे भाग रहे हैं घर छोड़कर बॉइफ्रेंड के साथ या गर्ल फ्रेंड के साथ ये बिगड़े हुए कफ की अवस्था है क्योंकि मैं तो ट्रीटमेंट भी करता हूं होमियोपैथी मैं ऐसे बहुत सारे लड़के लड़कियां इलाज के लिए म भागे हुए क्यों भाग गए जी पिता जी अच्छे नहीं लगते माता जी अच्छे नहीं लगते जिन माता पिता ने पैदा किया वो ही अच्छे नहीं लगते कफ इतना खतरनाक है आप जरा समझे इस बात को जो माता पिता ने जीवन के सारे कश्ट जहल कर उनको बढ़ा काम है हाँ आपके पास कुछ पैसा नहीं है दस हजार करोड़ बनाना बीस हजार करोड़ एक आत लाग करोड़ बनाना सबसे आसान काम है सबसे आसान काम है लेकिन एक बच्चे को बढ़ा कर देना या दो बच्चे को बढ़ा कर देना दुनिया का सबसे मुश्किल काम है आप फैक्टरी चला सकते हैं एक चला सकते हैं दस चला सकते हैं बीस बहुत आसान है आपके लिए क्योंकि उसको मैनेज करने के लिए बहुत मैनेजर आपको मिल जाएंगे विशेशग मिल जाएंगे लेकिन बच्चे को बढ़ा करने के लिए मैनेजर किराई पर नहीं मिलता मिलता है तो वो बच्चों को बढ़ा नहीं कर सकता, दुनिया में eggsperiment हुए है, परिवार के बाहर बच्चों को बढ़ा करने के सबसे ज़्यादा experiment यूरोप में हुए है Convent है ना Convent ये बच्चों को बढ़ा करने के ही केंद्र है ऐसे बच्चों को जो परिवार से बिछड़े हैं छूटे हुए लावर इस बच्चे Convent School सब फेल हो गए अमेरिका और यूरोप में वो बच्चों को सिखा नहीं पाए जो सिखाना चाहिए और ज़्यादा Convent के बच्चे ही वहां मरडर कर रहा है हिंसा कर रहा है जेब काट रहा है तो बच्चे को बढ़ा करना मैं मानता हूँ दुनिया का सबसे मुश्किल काम है और आप जो भी अपने बच्चों को बढ़ा करना है आप समझ लीजे दुनिया का सबसे मुश्किल काम आप कर रहे हैं तो इसमें छोटी सी बात याद रखिए कि ये बच्चे ठीक से बढ़े हों कफ का बिगाड इनको कहीं गलत रास्ते पर ना ले जाए तो इसके लिए बहुत सरलुपाय है कि नीद उनको भरपूर लेने दीजिए कई बार आप ऐसा मत करिए बच्चों को कई बार ऐसा लगता जपकी आ रही है तो आप जबरजस्ती पढ़ने को मत बिठाईए कुछ बच्चे ऐसे हैं जो मेज कुरसी पे बैठते ही उंगने लगते है तो उनसे कहिए कि देखो किताब बंद कर दो और जाके सो जाओ वो बीस पच्चीस मिनट सो के आएंगे पहले से ज़्यादा फ्रेश होंगे क्योंकि सो के उठते ही कफ का असर कम हो जाएगा और कफ के असर में पढ़ाई नहीं होती ये और बात एक द्यान लेजे कफ के असर में पढ़ाई नहीं हो सकती पढ़ाई अच्छी करनी है तो पित के असर में ही होती है पित बढ़ना चाहिए कफ कम होना चाहिए तब ही पढ़ाई अच्छी होगी तो जब तक कफ बिगड़ा हुआ है, असर उसका भयंकर दुश्प्रभावी है, पढ़ने के लिए मत बोलिये उनको, कईए सो जाओ, कफ बिगड़ा हुआ हो तो सबसे अच्छा उपाय है, कव सो जाओ, तो बीस मिनट सोईंगे, आदा घंटे, एक गंटे या दो घंटे सो ज आने के लिए जो मार मार के उठाते हैं अपने बच्चों को, आप बहुत बढ़ा अत्याचार कर रहा हूं, कारण क्या है वो समझ लीजे, समझ लीजे वो ये, मैं ये कह रहा हूं कि आप करे जरूरी नहीं है, लेकिन समझ जरूर लीजे, ताकि आपको करते समय ध्यान मेे रहे कि मैं ठीक कर रहा हूं या गलत बच्चों को मार मार के सबीरे जब आप उठाते हैं तो बहुत बड़ा अत्याचार उनके ऊपर होता है वो क्या होता है सुबह का समय कफ का समय है दिन के हिसाब से सुबह का समय कफ का समय है उस समय उनको सबसे गहरी नीद आएगी उप्र जिंदगी को मैं नहीं क्या कर लिया इतना सा पढ़ने के बाद क्योंकि जो कुछ मैंने पढ़ा है वो मेरी जिंदगी के कभी काम नहीं आया काम तो वह आ रहा है जो मैंने इस्कूल में नहीं पढ़ा कॉलेज में नहीं पढ़ा school college में मैंने बहुत पढ़ा x plus y whole square is equal to x square plus 2xy plus y square और पता नहीं कितनी कौपी या रंग डाली आज तक मेरी जिंदगी में काम नहीं आया x plus y whole square अब मेरे गड़ित के teacher को मैं पूछता हूँ क्यों पढ़ाया master जी आपने मुझे तो कहतें क्या करूँ यार काम तो मेरे भी नहीं आया मुझे को किसी ने पढ़ाया तो मैंने तुमको पढ़ाया यह भेडिया धसान है मैं आपको विनम्रता पूर्व की यह कहना चाहता हूँ कितने भी अच्छे school में आप बच्चों को पढ़ाईए उनकी जिंदगी का 90 से 95 90 प्रतिशत बेकारी जाने वाला है अब उसके लिए आप उनको मार पीट के उठा रहे हैं जो कभी काम नहीं आएगा जिंदगी में तो आप यह अत्याचार मत करिए फिर आप कहेंगे जी इस्कूल तो सुबही चलते हैं तो इस्कूल वालों को मिलकर समझाईए कि बच्चों के इस्कूल का समय दुपहर को रखे अब आप बोलेंगे जी वो कैसे समझेंगे ऐसे समझेंगे बच्चे तो आपके पढ़ रहे हैं ना इस्कूल के मास्टर जी के पढ़ रहे हैं बच्चे आपके रुपए उनको डोनेशन दे रहे हैं करोड़ों रुपए फीस दे रहे हैं तो उनको कहिए छोटे बच्चों के स्कूल कभी भी सबेरे नहीं होने चाहिए साथ वजे से स्कूल चल रहाए है तो होना ही नहीं चाहिए उनका स्कूल 11 वजे से 12 वजे से होना चाहिए आप प्रयास करिये सफलता मिले तो बहुत अच्छा नहीं मिले तो अपना अलग स्कूल ही खड़ा कर दीजे हाँ क्या मुश्किल है आप जैसे लोगों के लिए आप सब यहां बैठे हुए लोग हैं कोई करोड़ पती से कम नहीं है क्या मुश्किल है एक स्कूल ऐसा शुरू कर दो जो बच्चों को सुबह नहीं पढ़ाएगा हम आयुरवेद के हिसाब से चलेंगे हम बागवट के हिसाब से चलेंगे हमारा बच्चों का स्कूल दुपहर को ही शुरू होगा तो आप कोशिश करिए कोशिश करने से दुनिया में सब कुछ होता है जब से मैंने ये बातें मेरे मित्रों से शेयर की हमारे कारिकरता बहुत हैं देश बर में करीब अठारे हजार उनसे जब शेयर की तो उन्होंने कई कई जगे प्रयास किये कुछ में सफलता भी मिली स्कूल वाले मान गए समझ गए बागवट के सूतर उनको समझाए तो वो मान गए हाँ बच्चों को क्योंकि स्कूल में पढ़ाने वाली भी टीचर है या टीचर है उसके भी अपने बच्चे हैं वो भी देख रही है महसूस कर रही है कि सुबह तो सोने का ही उनका मन करता है तो सुबह तो सोने के लिए ही है उनके लिए क्योंकि सुबह कफ का असर होता है और बच्चे तो कफ के ही प्रभाव में हैं तो डबल असर होगा इसलिए सुबह उनको नीद अच्छी आएगी सुबह नीद अच्छी आएगी तो उनको जगजोर के जगाईए मत अब सुबह की नीद उनकी ठीक से आए इसके लिए वो रात को जल्दी सोएं तो आठ वजे तक सोने के लिए नियम डाल दीजे आठ वजे के बाद आपके घर का टीवी बंद हो जाए तो वो भी नहीं देखेंगे आप देखेंगे तो वो भी देखेंगे बच्चे तो जो आप करते हैं वैसे ही सीख लेते हैं तो आप 8 वजे के बाद TV को बंद करने का नियम डाल दीजे, बच्चों में आदत पड़ गई नीद आने की 8 वजे, तो वो सोएंगे भरपूर नीद लेंगे, सुबह 6 वजे तक उठेंगे, बहुत अच्छे से उठेंगे, फिर आप चाहें तो उनसे कोई भी काम करवा सकते ह उनके मन में न चिलचड़ापन होगा, न गुस्सा होगा, न कोई निगेटिव थौट होगा, क्योंकि नीद जीवन में उतनी ही बड़ी चीज है जितना भोजन, तो भरपूर नीद लेने दीजे, क्योंकि वो कफ के असर में है, तो बच्चों की दिन चर्या में आप ये ध जान लीजे, हिरदय से उपर और मस्तिश्क का अंतिम बिंदू, ये कफ का छेतर है, हिरदय से उपर, यहां से उपर पूरा, ये कफ का छेतर है, हिरदय से नीचे नाभी तक ये पित का छेतर है, और नाभी से नीचे पूरा ये वात का छेतर है, तो बच्चे कफ के असर में हैं तो ध्यान रखिए कि उनको जितने रोग होंगे वो यहां से उपर वाले ही होंगे बचपन के नाक बहेगी सरदी होगी जुकाम होगा खासी आएगी ये सब इसी एरिया के रोग हैं तो बागवटी जी कहते हैं कि बच्चों को कफ के असर से बाहर लाते रहें बिगड़े तेल मालिश बच्चों की तेल मालिश बहुत जरूरी है वैसे तो सब माताई करती ही हैं अनजाने में वो एक बड़ा काम कर रही है कफ को कम करने की जो दूसरी चीज बताई है बागवटने एक तो मैंने बता नीद जो कफ की विक्रती को कंट्रोल में राती है दूसरी मालिश तो बच्चों की मालिश अत्यंत जरूरी है तो सुबह जब वो सोकर उठते हैं शौचादी से निवरत होकर आते हैं तो उनकी मालिश होनी ही चाहिए अब बागवटने जी ने कहा है कि जो कफ के असर में है वो व्यायाम ना करे वो प्राणायाम ना करे योगासन भी व्यक्ति को ना तो व्यायाम ना तो आसन ना तो प्राणायाम उसके लिए है मालिश रगड़ाई चाहिए उसको शरीर के ठीक है तो मेरी आपको विंती है कि बच्चों को व्यायाम करने के लिए प्रोचसाहित मत करिए कई बार माता पिता टीवी का चैनल खोल के वो रामद उनके लिए सबसे उपयोगी है जो पित्त के प्रभाव में है वात के प्रभाव वालों को बहुत मामूली पित्त वालों को सबसे जादा कफ वालों को बिलकुल नहीं योग प्राणायाम आसन कफ वालों को बिलकुल नहीं वात वालों को थोड़ा पित्त वालों को सबसे exercise करो उनके लिए तो कफ के असर में है तो यह exercise जितनी कम हो उतना अच्छा मालिश करिए। बरपूर मालिश और तिसरी बात तीसरा सुत्र बच्चों की मालिश कहां करें जी पूरे शरीर में करें पूरे चरीर में करिए लेकिन बागवट्टी जी कहते हैं कि कफ का असर कहा है मैंने आपको थोड़ी देर पहले कहा च्छाती से लेके उपर तो ये जो इतना हिस्सा है इसकी मालिश ज्यादा करिए ताकि कफ थोड़ा शांत रहे तो सीधे से बात अब मैं समझाता हूँ बच्चों के सिर की मालिश सबसे ज्यादा करिए सिर ये उपर का हिस्सा धीरे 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 तेल लगाके सिर की मालिश सबसे ज्यादा करिए तो मालिश किसे करेंगे तेल से तेल जो है कफ नाशक है तेल जो है ना कफ नाशक है तो सिर्की मालिश करेंगे छोटे छोटे छिद रहें तेल इससे अंदर जाएगा कफ को सामाने रखेगा तो कफ के प्रभाव में बिगडेंगे नहीं बच्चे माने गुसा नहीं करेंगे चुड़ चुड़े नहीं होंगे निगेटिव नहीं होंगे जिंदगी में गलत काम नहीं करेंगे तो बच्चों के सिर्की मालिश बहुत जरूरी है सिर्की मालिश दूसरा वो कहते हैं कि कफ का जो दूसरा बड़ा इस्थान है एक तो सिरुवा, दूसरे है कान ये कान है ना, ये कफ के स्थान है तो बच्चों के कान की मालिश रोज होनी चाहिए जरूर होनी चाहिए कान की मालिश कैसे करें बस तेल लगाईए, हाथ में ऐसे ऐसे गुमाईए फिर उल्टा घुमा दीजे फिर ऐसे घुमा दीजे और थोड़ा तेल कान में डालके रखिये उनको क्योंकि कफ का स्थान है कान तेल डालते ही कफ शान्त होगा तो हमारी पुराने जमाने की जो माताइं हैं वो रोज बच्चों को कान में तेल डालती थी वो अंजाने में बहुत बड़ा वेग्यानिक काम करती थी देखा ना पुराने जमाने की माताओं को आज के जमाने की माताओं तो कहती है चिपचिपा है तेल तेल चिपचिपा है तभी तेल है नहीं तो उसमें कुछ है ही नहीं तो पुराने जमाने की माता हैं बच्चों को बराबर कान में तेल डालके रखती थी, तो बच्चों के कान में नियमित रूप से तेल डालिया, फिर आप बूलेंगे जी कौन सा तेल, तो इसमें भागवट्टी जी सूत्र दे रहे हैं, कि आप जहां रह रहे हैं, उसके अब आप बिहार में जाएंगे और मैं वहां कर आकर आपको कहूंगा तो कहूंगा जी आप नारियल का तेल बिलकुल मत खाओ, मालिश भी मत करो, मैं कहूंगा सरसों का तेल खाओ, उसी से मालिश करो, और जो आप और उधर चले गए, हर्याना पंजाब की तरफ, तो मैं ही आ सिर की कान की होती रहनी चाहिए और तीसरी चीज आखें आखें जो है ना कफ का ही केंद्र है सबसे बड़ा कफ का केंद्र सिर दूसरे नंबर पे कान तीसरी आख आख कफ का केंद्र है और आख के जादा रोग 99% रोग कफ के रोग है जैसे मैंने आपको बोला ना आख में एट्रेक्ट हो गया, ये कफ का रोग है, मोतिया बिंद हो गया, कफ का रोग है, ग्लुकोमा हो गया, कफ का रोग है, आँखें लाल हो रही है, कफ के प्रभाव, तो आँखों की विशेश देखवाल बच्चों की, ताकि चश्मा ना लगे, अब चश्मा ना चड़े, अब आ आँखों के लिए घी ठीक है देशी गाय का घी तो बच्चों को नियमित रूप से देशी गाय का घी आँखों में लगा सकते हैं तो बहुत अच्छा है देशी गाय का घी ये कफ को शांत करता है लेकिन आप देशी गाय के घीम को उपलब्द नहीं कर पाते किसी कारण से तो कार्बन कफ को शांत करने में सबसे बड़ी भूमिका निवाता है। तो बच्चों को नियमित रूप से आँखों में काजल होना ही चाहिए। बागवट जी ने बहुत सुन्दर शब्द इस्तेमाल किया है, सौवीर अंजन, उसको कहें काजल, सौवीर अंजन, बहुत सुन्दर शब्द है। और बागवट जी इतने दयालू और क्रपालू है कि उसकी पूरी विधी भी लिखके गए है। कि बच्चों के लिए जो सौवीर अंजन बनाना है, वो कैसे बनेगा। उसमें इस्तेमाल होता है गाय का दूद और दारू हल्दी, दारू हल्दी देखा, जारू हल्दी, एक हल्दी और एक दारू हल्दी, तो दारू हल्दी, गाय का दूद, गाय का घी, ऐसी पास्सात वस्तों से बनता है, पूरी विधी किताब में है, मैं ज़्यादा समय खरा फिर आगे चलें आगे चलें तो खान पान उनका कफ के प्रभाव में जो भी बच्चे हैं उनके खान पान में बागवट जी कहते हैं दूद सबसे आवश्यक दूद बिना दूद के बच्चों का जीवन नहीं दूद तो उनके लिए सबसे आवश्यक दूसरी कोई चीज उनक मक्खन, मक्खन, लोनी कहते हैं, मक्खन कहते हैं, लोनी, और फिर तीसरी चीज़ है घी, उसके बाद तेल, और उसके बाद जो भी आप साधरन चीज़े खा रहे हैं, गुड़, बच्चों को बहुत ही आवश्यक है, क्योंकि कफ को संतुलित रखने में जो जो चीज़े कर रहे हैं, गी है, देशी गायका, दूद है, दही है, मठा है, मक्खन है, गुड़ है, ये सब कफ को संतुलित रखने वाली चीज़े हैं, तो ये बच्चों के भोजन में नियमित, अब गुड़ जो हैना, कई फॉर्म में खा सकते हैं, बच्चे सीधे गुड़ खा सकते ह चिक्की जिसको आप कहते हैं, तिल में हो तो बहुत अच्छा, मुंगफली में है तो भी चलेगा, नहीं तो चने में खा सकते हैं, तो बच्चों के डैली डाइट में ये चीज़े हैं, गुड़ रहना चाहिए, तिल रहना चाहिए, मुंगफली रहनी चाहिए, ये सब ची को संतुलित रखने में मदद कर तो बारी चीज हैं बच्छों को नियम ITरूप से दीजे एक ही चीज का निशेद है एक ही चीज का निशेद बताया बागवट्टी जी नए पतला आटा अब पतला आटा उन्होंने कहा है पतला आटा माने बारी काटा इसको मैं थोड़ा आज के हिसाब से कहूं कि आज वो चीज है बागवट के जमाने में नहीं थी मैदा मैदा ही निशिद है बच्छों को बस मैदे की चीज नहीं अब मैदे की चीज नहीं क्यों क्यों कि ये कफ को बिगाडने वाली चीज है मैदा बाकी चीजें कफ को स अब मैदे का बना हुआ समोसा ना दें तो समोसा मांगेंगे तो आटे का समोसा दें मैदे की कचोरी ना दें कचोरी मांगेंगे तो आटे की दें मैदा छोड़कर बाकी चीजों के बारे में बागवट जी कहते हैं कि बच्चे आसानी से प्रभाव कफ में उसको भी पाचन कर सकते अब मालिश हो गई भोजन हुआ फिर नाहने के लिए कहा है तो मालिश पहले इसनान बाद में हमेशा इसनान के बाद मालिश करने को मना किया है इसनान बाद में मालिश पहले तो अच्छे से मालिश करिए आप बोलेंगे जी कितनी देर मालिश करें तो इसके लिए बहुत सुन्दर बात उन्होंने कहिए बच्चों की मालिश करते समय जब उनकी बगल में पसीना आ जाए तो मालिश रोक दे घड़ी के हिसाब से नहीं बताया उन्होंने कि 10 गंटे करें कि 20 गंटे 40 मिनट याप समय उन्होंने बताया नहीं क्योंकि हर बच्चे के लिए वो अलग होगा तो उन्होंने इतनी सुन्दर अब्जर्वेशन दिया कि जब आप मालिश कर रहे हैं बच्चे की बगल में पसीना आ गया तो मालिश बंद करें बगल में पसीना आते और वो ये कहते हैं कि कुछ बच्चे ऐसे हो सकते हैं जिनको बगल का पसीना जल्दी ना आए तो हो सकता उनके माथे पर पसीना आ जाए तो मालिश रोग दें ठीक है तो मालिश मालिश के बाद इसनान इसनान के लिए बागवट जी कहते हैं कि जो भी चीज़ें कफ को कम करती हैं वही चीज़ें इसनान में उप्योग करें अब मैं आपको बताना चाहता हूँ आधुनिक बाद बागवट जी ने तो नहीं कहा उन्होंने ये कहा कि कफ को कम करें वही चीज़ें इस नान में उपयोग करें तो कफ को कम करने वाली सबसे बहतरीन चीज़ आपके घर में है चने का आटा दूसरी बहतरीन चीज़ है यह जो हमारे देश में संभव है पता नहीं आपको मिलेगा कि नहीं चंदन की लकडी का पाउडर बागवटी जी ने कहा है कि यह बहुत कफ को कंट्रोल रखता है तो चंदन की लकडी का पाउडर माने चंदन पाउडर, चने का आटा और मोटा आटा कोई भी गेहू का हो, चने का हो, दाल का हो मोटा आटा, फिर कहते हैं मसूर की दाल काटा, फिर वो कहते हैं मुंग की दाल काटा, ये सब कफ को कम करने वाली चीज़ है, तो कहते हैं बच्चों का इसनान इनी से कराएं, ताकि कफ कम रहे, मतलब सी बात है, साबॲन ना लगाएं क्योंकि ये जो साबॲन है ना, ये केमिकल है chemical माने sodium hydroxide sodium hydroxide माने caustic soda ये caustic soda तो कफ को बढ़काने वाली चीज़ है इसलिए बच्चों को साबुन गलती से भी ना लगाए उनको चने के आठे से नहलाए मुलतानी मिट्टी से नहलाए चंदन पाउडर से नहलाए क्फ को कम करने वाली ये सब चीज़ें हैं इन चीज़ें से ही सनान कराए उबटन बनाके रखें गर में उबटन से सनान कराए बच्चों को साबुन गलती से भी नही Això और साबुन जो गलती से आप लगा रहे हैं और आँख में गया तो सर्वनाश कर सकता है आँख का क्योंकि आँख कफ के प्रभाव में है और साबून बहुत तीखा होता है वो पित और वात के प्रभाव की चीज़ें है तो दुश्मन मिल गए दो एक साथ साबून और आँखों का जल तो तकलिफ करेगा वैसे भी बच्चे बहुत रोते हैं साबून आँख में लगे तो आजकल टीवी में एक विग्यापन आने लगा बिना आँखों निकालने वाला साबून दुनिया में हो इनी सकता ये मूर्ख बनाने के तरीके हैं आपको कोई भी साबून आशू ना निकाले ये हो इनी सकता क्योंकि साबून है ही पित और वातका और आँखें है कफ की लगेगा तो आँखों से आँशू निकलेंगे ही हाँ एक ही समय में हो सकता है कि साबून में कास्ट्रिक सोड़ा सबसे कम हो गिलिसरीन और तेल सबसे ज़्यादा हो तो गिलिसरीन और तेल अगर सबसे ज़्यादा है तो उब्टन में ही तेल मिला के नहला देना साबुन क्यों खरीद के ला रहे हैं 35 रुपए का आता है जॉंसन इं जॉंसन बेबी सो साड़े 300 रुपए किलो 35 रुपए का 100 ग्राम 300 रुपए किलो काजू से महंगा है काजू 200 रुपए किलो साबू 300 रुपए किलो बादाम से महंगा है बादाम 300 रुपए किलो साबू 300 रुपए किलो और नहा के जाएगा कहाँ पानी में ही जाएगा न तीन सो रुपए किलो की चीज पानी में बाहर हैं उससे अच्छा काजू खिला दें उनको बादाम खिला दें तो नहाने के लिए उब्टन जो बहुत सस्ता पड़ता है और क्वालिटी उसकी कैसे चेक करें कि कफ को नाश करता है कफ को शमित रखता है कफ को शांत रखता है इसलिए उब्टन का इसनान बच्छों को जरूरी है आगे बढ़ें बच्छों का इसनान होने के बाद उनके खान पान का मैंने बता दिया ऐसी चीज़ें उनको नियमित खिलानी है जो कफ को कम करती है मैंने तीन चार चीज़ों के नाम लिए दूद है दही है मठा है हर कफ को शांत रखने में मदद करता है तो मखन जादा से जादा उनके भोजन में रहे और बाकी सब चीजें दाल चावल जो भी आप खाते हैं अच्छा फिर उसके वाद शाम के समय है तीन चार बजे के आसपास क्या होता उनका पित थोड़ा बढ़ेगा बारे से चार के बीच में पित बढ़ता है बारे वजे तक कफ के असर में है बारे से चार के बीच में पित बढ़ेगा तो उस समय ऐसी चीजें खिलाएं जो घी की बनी हुई है घी की बनी हुई चीजें और रात को ये बच्चे थोड़ा वात के असर में आते हैं, कफ तो सबसे ज़ादा है, लेकिन रात को वात के, तो वात को खम करने वाली चीज़ हैं, रात को उनको दें, और वो मैं पहले दिन भी काफी बता चुका हूँ, तो ये हो गया बच्चों की दिन चर्या, साथ बजे सोने के लिए का माहौल बनाने के लिए तैयारी करें, साथ बजे तक माहौल बने सोने का, तो आट बजे सोएंगे, और माहौल बनाने में सबसे बड़ी मदद करेगा, टीवी का स्विच ओफ, मेरी तो आपको विंती है कि घर के छोटे बच्चे हैं ना, तब तक केबल कनेक लेकिन बच्चे जब तक छोटे हैं, साल भर के, डेड़ साल के, दो साल के, धाई साल के, तब तक तो केबल कनेक्शन आफ रखें, या केबल कनेक्शन है तो टीवी आफ रखें, चले नहीं उनके साम, नहीं तो वो चालू हो जाएंगे, पोगो देखेंगे, पोगो, हाँ, कार्टून फिल्म देखेंगे, क्यों देखेंगे, जान लीजिए, कफ के असर में जो बच्चा होता है, इसको समझाना चाहता हूँ मैं, कफ के असर में जब बच्चा होता है, तो उसकी कलपना शीलता सबसे उंची होगी, मैंने थोड़ी देर पहले काना है, ये कफ है, जो सम में रहे तो व्यक्ति को बहुत कलपना शील बनाएगा इतना कलपना शील और वैग्यानिक बनाएगा सोच नहीं सकते बिगड़ेगा तो सबसे बड़ा अपराधी भी बनाएगा तो बच्चों की कलपना शीलता बहुत होती है क्योंकि वो कफ के असर में है इसलिए हर ऐसी चीज जो उन्हें सोचने में मदद करती है उनको अच्छी लगती है आपने एक कहानी सुनाई बच्चे कहानी सुनते है ना बड़े मज़े से क्यों सुनते है वो उनकी कलपना शीलता में मदद करती है कहा है आपने का एक राजा था अब इतना कहते ही उनका चालू हो गया दिमागा आगे का वाक्य बोलेंगे उसके पहले वो कल्पना कर लेंगे राजा कैसा है सिंगहासन पर बेटा है कि जमीन पर बेटा है बगल में रानी है कि नई है सामने वजीर है कि नई है मंतरी है कि ये तो आपके बोलने से पहले उनके दिमाग में घूम गई पूरी फिल्म, एक राजा था फिर कहेंगे आगे बताओ, तो आप कहेंगे एक राणी थी, अब राणी के बारे में सब बातें उनके दिमाग में आगे, फिर आप कहेंगे क्या हुआ, तो दोनों मर गए खतम कहानी, अ आप में कहानी खतम कर दी, अब आप टालना चाहते हैं उनको और वो कल्पना करना चाहते हैं उस समय, तो आप कहानी को जितना लंबा खीचें उतना अच्छा, मेरा कहना ये है आपको, कहानी को लंबा खीचते जाएं, बले एकता कपूर के सीरियल की तरह से खीचें उसको, इ दूसरी आगई सीरियल कर ये बच्चों को चाहिए आप उनकी कलपना शीलता को बढ़ाने में मदद करें माने कहानी जो वो सुन रहे हैं उसको छोटी न करें सुनते सुनते सो जाएं तो बहुत अच्छा और मेरी आपको विंती है कि चुन चुन कर कहानिया सुनाएं उनको अ आप अगर उनको चाहते हैं कि राणा प्रताप जैसे हो तो सुना ये उनकी कहाने लक्ष्मी भाई जैसे हो तो सुना ये उनकी कहाने क्योंकि बच्चों की कलपना शीलता आपसे ज़्यादा बड़ी है ये जान लीजिए ये अलग बात है कि उनके पास शब्दों का भंडा कम है शब्द कोश कम है लेकिन सोचने में वो आपसे आ गए हैं तो शब्द आप दे दीजे कलपना शीलता उनके पास है बैठकर वो अपना चित्र बनाई लेगे और जिन बच्चों को जितनी लंबी कहानिया आप सुनाइंगे वो उतने ही क्रियेटिव होने वाले हैं उतने ह अच्छा वैग्यानिक बनाना है बच्चों को तो कलपना शीलता उन्ची चाहिए तो अच्छे वैग्यानिक बनाना है अगर किसी भी बच्चे को तो कलपना शीलता उन्ची तो कहानी उतनी लंबी अच्छा मैथमेटीशियन बनाना है कल्पना शक्ती अच्छी चाहिए तो कहानी लंबी मने लंबी कहानियां सुनाने की आप अपनी आदत डालें तो बच्चों में आएगी वो कहानी सुनने में इतने मगन होते हैं फिर उनको टीवी की जरूरत नहीं है ना पोगो की जरूरत है ना कार्टून नेटवर्क की कुछ जरूरत नहीं आप अगर सुना रहे हैं उनको कहानी जिसमें उनकी कल्पना शीलता रम रही है तो वो बहुत जरूरत है और फिर मेरी एक छोटी सी आकरी बात क्योंकि दूसरी बात के लिए समय कम पढ़ रहा है कि जब बच्चे आप से कोई सवाल करें तो जान लीजे वो अपनी कल्पना शीलता को बढ़ाना चाहते हैं तब सवाल कर रहे हैं तो उनके सवाल का जवाब इमानदारी से दें जैसे उन्होंने सवाल पूछा कि ये टमाटर का रंग लाल क्यों हैं मान लीजे सवाल पूछा टमाटर का रंग लाल क्यों हैं अब आपको मालूम नहीं है कि टमाटर का रंग सच में लाल क्यों हैं तो आप उनको कुछ नहीं है कि टमाटर का रंग लाल क्यों होता है मैं कल पता करके बता दूँगा या परसों पता करके बता दूँगा बच्चे जब सवाल पूछ रहे हैं तो उनकी कलपना शीलता की पूरती के लिए पूछ रहे हैं आप उनको कभी भी गलत जवाब तो दीजिये ही मत वो कह रह तो यह हरे से पीले कैसे हो गए ऐसे सवाल वो पूछेंगे उनके उत्तर पूरी इमानदारी से दीजिए तो इसका माने आपको पढ़ना ही पढ़ेगा बिना पढ़े आप उत्तर दे नहीं सकते और जो आपने कोशिश की उल्टा सीधा तो थोड़े दिन में जब उनको आदर वो बिलकुल नहीं करेंगे उनके गुरू जी ने बता दिया कि ये पत्ता हरा इसलिए था और टमाटर लाल इसलिए हो गया और चंद्रमा इसलिए चमकता है सूरज इसलिए पिला दिखाई देता है जैसे उनको पता चलेगा तो आपकी इज़त तो दो कौड़ी की हो जैसे जैसे उसका आकरशन टीचर के प्रती बढ़ता जाएगा वो आपके कंट्रोल के बिलकुल फिर टीचर जो कहेगी उसको पत्थर की लकीर मानेगा आप जो कहोगे उसके कभी भी भरोसा नहीं करेगा इसलिए मैंने थोड़ी देर पहले का बच्चों को बढ़ा करना द limitless imagination वो सीमा के पार जाके बात करते हैं आप देखते हैं न दुनिया के सारे बच्चे परेशान है हैरी पॉर्टर पढ़ने के लिए है ना और आप और मैं सवाल करते हैं जी हरी पॉर्टर में रखा क्या है कुछ नहीं है उसमें तिलिस्म है जादू ही तिलिस्म है वो सच् तो जादू ही बाते हैं तिलिस्म ही बाते हैं जादूगर की बाते हैं ये सब उनको अच्छी इसलिए लगते हैं कि कल्पना शीलता बढ़ाने में ये सब मदद करते हैं ये जासूसी उपन्यास जितने हैं बच्चे बहुत प्रेम से पढ़ते हैं चाहे वो अमेरिका में हो या हिंदुस्तान में बसंतर है अमेरिका में अंग्रेजी में पढ़ेंगे हिंदुस्तान में हिंदी में जरूर पढ़ेंगे चंदा मामा एक पत्रिका आती है बच्चों की चंदा मामा या नंदन चुन-चुन के ऐसी कहानिया हैं उसमें जो उनकी कल्पना शीलता बढ़ाती हैं तो वो लड़ेंगे आपसे चंदा मामा चाहिए नहीं तो ये किताब चाहिए, अमर चित्रकता चाहिए, ये चाहिए, ये चाहिए अब आपके उपर है कि आप उनकी कलपना शीलता कितनी बढ़ा सकते हैं 14 साल तक विशेश ध्यान रखें बच्चों का जब तक वो कफ के असर में अब इसमें बात में कुछ बाते आएंगी तो कल में जोड़ूँगा अब मैं आ जाता हूँ पित्त में, पित्त के प्रकरती के लोगों की दिन्चरिया क्या पित्त प्रकरती माने 14 साल से उपर और 60 साल के नीचे इनकी दिन चर्या क्या, पित्प्रकर्टी के लोगों को कफ का असर कम हो जाता, पित्प्रकर्टी के लोगों को कफ का असर कम हो जाता है, पित्प्रकर्टी के लोगों को ज्यादा सोना जरूरी नहीं है, उनका पित्प्रकर्टी के लोगों को ज्यादा सोना जरूरी नहीं है, नियूनतम नीद कितनी होनी चाहिए आपके हैं पित्प्रकरती के सब लोगों को जिनकी उमर 14-15 साल से लेके 60 साल है इनकी कम से कम नीद 8 गंटे की रहे तो अच्छा है लेकिन इससे भी कम रह सकती है क्या 7 गंटे हो सकती है लेकिन उसके लिए थोड़ा प्रयास करना पड़े का 6 गंटे भी हो सकती है 6 से कम नहीं और 8 से ज्यादा नहीं ऐसे मान लेज़े तो पित्प्रकरती के लोगों को 6 गंटे से कम नहीं सोना 8 गंटे से ज्यादा नहीं सोना अब उसके हिसाब से दिंचरिया तै करिए तो 8 बज़े सो जाएं मानलो आप भी ऐसे ही मानें बागव महूरत में पित्प्रकर्ती के लोगों का उठना बहुत आवश्चक है बच्चे ना उठें तो चलेगा आपको तो उठना बहुत जरूरी है क्यों अगर आप चार बजे उठते हैं तो अगला पूरा दिन आपका बहुत बहतरीन और व्यवस्थित है और चार के बाद की जो जो करना है आपको वो चार बजे से लेके ही शुरू होगा चार बजे उठें आपने पानी पिया जो मैंने पहले ही बता दिया उशा पांच जिसको कहते हैं फिर शौचादी के लिए आप गए 10-15 मिनट मान लीजे उसमें गया फिर बाहर आप निकले दंत धावन शब करवा जो स्वाद में करवा है और तिक्त है ऐसी चीजों से आपको दात साफ करना क्योंकि प्रकरती आपकी पित्त की है तो पित्त को कम करना कंट्रोल करके रखना ये कशाय और तिक्त स्वाद की चीजों से ही होगा तो इसका मतलब यह है कि आप नीम का दातुन करें जो भी है तिक्त भी बागवट जी ने कॉल गेट के लिए मना किया है कॉल गेट था ही नहीं तो लिखा भी नहीं है उन्होंने उन्होंने कहा है कि आप नीम का दातुन करें और नीम से भी अच्छा एक दातुन उन्होंने बताया मदार मदार समस्ते मदार का एक प्योड होता है वो गयते हैं, नीम से भी अच्छा है, क्योंकि वो और ज्यादा कशाय है, और ज्यादा तिक. फिर एक है बबूल, फिर एक है अरजुन, अरजुन की छाल आपने पिया ना, अरजुन की दातुन भी होती है. तो ऐसे वारे वरक्ष उन्हों ने बताए है नीम है, मदार है, अरजुन है फिर ये जो था ना, आम, आम, बबूल है, आम है, अमरूद है ऐसे वारे वरक्षों का उन्होंने वरनन किया है कि इनकी दातू नहीं करना इसके आगे तेरेवे वरक्ष की नहीं और वो डिटेल लिखा है, किताब में आप ले सकते जब उन्होंने आगे लिखा है, वो मैं अभी बता दूँ वो ये कहते हैं कि जीवन में जो रितू है रितू, गर्मी है, फिर सर्दी है, फिर बरसाथ है तीन तो मुख्य रितू है, फिर इनकी उप रितू है तो छे हो जाती है, शरद है, शशिर है, वसंत है तो मोटा मोटा बता देता हूँ, ज़्यादा बारी का आपको याद नहीं रहेगा वो ये कहते हैं कि जब गर्मी का सीजन है गर्मी माने अपरेल से शुरू कर लीजे, उगादी उगादी से शुरू कर लीजे, नहीं तो आप मकर संक्रांती से ही मान लीजे तो मकर संक्रांती से लेकर जब तक गर्मी है, माने बारिश नहीं होती तब तक नीम के दातुन की बात कही उन्हों तो इसमें चैतर भी आएगा, वह शाग भी अब आप पुरानी चीज ज़रा देखिए कि हमारे बच्पन में हमारी दादी कहती थी कि देख चैतर का महिना लग गया, नीम के पत्ते खा ले तो अगले एक साल तक बीमार नहीं पड़ेगा तो वो समय यही आता है, जो बागवट जी का कैलकुलेश क्यों यह जो समय है, इसमें पित्त को भड़कने से बचाने में सबसे बड़ी मदद यह करेगा नीम तो नीम का दातुन, नहीं तो बबूल का दातुन, नहीं तो मदार का दातुन लेकिन गर्मियों में सबसे अच्छा नीम है गर्मियों में और सर्दियों के दिन में सबसे अच्छा दातुन है अमरूद अमरूद के पेड़ का दातुन सर्दियों में सबसे अच्छा अमरूद के पेड़ का और अमरूद के जैसा ही एक और पेड़ होता है जामुन का भी दातुन करने का नियम बताया है लेकिन पता नहीं आप तोड़ पाएंगे के नहीं लेकिन अम्रूद का असानी से मिल जाएगा और फिर ज्यादा बारिश के दिनों में जो वो बोलते हैं तो आम का भी कर सकते हैं अरजुन का भी कर सकते हैं और आप बोलेंगे जी पूरी जिंदगी अगर नीमकाई दातुन करें तो कर सकते हैं तीन महीने लगातार करके थोड़े दिन छोड़ देना फिर तीन महीने कर लेना वो थोड़े दिन छोड़ने का नियम द्यान रखना तो फिर आप बोलें थोड़े दिन छोड़ दिया तो क्या करें उस दिन दंत मंजन कर लेना दंत मंजन के कि दांत पे घिस सकते हैं ये बहुत अच्छा दंतमंजन उन्होंने माना दूसरा दंतमंजन उन्होंने बताया है गाय के गोबर को सुखा कर जलाएं उसकी जो राखी है उसमें थोड़ा कपूर मिला दें थोड़ा सेंदा नमक मिला दें बहुत अच्छा दंतमंजन तीसरा व कि मिला के दात पे गिस है तो ये दंत मंजन ऐसे आठडस तरे के दंत वंजन हैं बारे किसम की दातों है तो आप ये जरूर करें मनें टूथ पेस्ट बंद करें अब क्यों करें टूथ पेस्ट बंद बागवट जी और आधुनिक विज्ञान को जरा जोड़ता हूं आप पित्त के असर में हैं जान लीजे सुबह सोकर उठेंगे तो मुह में पित्त ही बरा हुआ है लार्ज इसको आप कह रहे हैं अब ये असर ज्यादा है तो इसको कंट्रोल रखना है आपको तो इसलिए का ये ये दातुन अच्छी है लेकिन अगर आप ब्रश कर रहे हैं पेस्ट कर रहे हैं तो क्या है उसमें चीनी है चीनी है ना शुगर है अब वो सैक्रीन के रूप में है या किसी भी रूप में शुगर है और और पित्त का जगड़ा है तो सुबह उठते ही अगर आप पेस्ट कर रहे हैं जो मीठा है तो सर्वनाश है मीठा ब्रश मने मीठा पेस्ट पित्त में मिलाएं तो पित्त को तो बिलकुल खराब करेगा ही और मुझ को भी खराब करेगा क्योंकि सुबह का मुझ आपका मीठे क असर में आया मीठे के असर में तो 101 बंपरसंट हैं कि है आपके दान्त खराब होना जल्दी शुरू हो और मेरा beauty na byजदरवेशन है कि जो जादा पेस्टपर रहे हैं उनी के दान्तों में कीड़े सबसे ज़्यादा लगर है कीड़े लगना मने दाथ खराब होना आप बंद करिए या अच्छा नहीं विज्ञान के हिसाब से बहुत कराब और धर्म के हिसाब से तो और भी खराब है मैं कई बार यहां बोल के गया हूं सभी कॉल गेट क्लोज अप एप सुडेंट जैसे टूथ मरे हुए जानवरों की हड्डियों से बन रहे हैं जैसे कॉल गेट बन रहा है मरे हुए सुवर की हड्डियों से यह प्रयोग शाला में प्रयोग करके हम प्रमानित करने के बाद बोल रहे हैं आप से क्योंकि मैं जानता हूं सामने वाली company मेरे किलाफ case कर सकती है फिर भी मैं बोल रहा हूं कि call gate बन रहा है मरे हुए सुवर की हड्डियों से, pep student बन रहा है मरे हुई गाय की हड्डियों से close up और for hands बन रहे हैं बकरी और बकरे की हड्डियों से और अगर आप शाकाहरी हैं, चुस्त जैन है और सबरी सबरे हड्डियों को घिस रहे हैं तो कहां धर्म पालन हो रहा है और आप तो जैन है तो इतना जान लीजे कि प्रत्यक्ष हिंसा का जितना पाप है ना परोक्ष हिंसा का पाप भी उतना है तो किसी company ने आपके लिए बनाया toothpaste माने उसने मारा जानवरों को उसमें से निकालने के लिए हड्डियां आपके लिए बनाया तो पाप आपके उपर उतना ही है जितना उस मारने वाले के उपर है तो कसाई का पाप अपने सिर पे क्यों लेना तो क्यों ये call gate close up बंद कर दीजे दातुन पे आईए नहीं तो दंत मंजन आप कहेंगे चिननाई में दातुन नहीं मिलता नहीं मिलता तो दंत मंजन बताया उन्होंने वो आप बना लीजे तरीका मैंने बता दिया सभी रितूओं में एक दंत मंजन वो कहते हैं common है त्रिफला चून का दंत मंजन किसी भी रितू में किया जा सकता है तो आप उसका दिहान रखें अब आपने दानत्वाद साफ कर लिए अब आपकी आगे की जो दिन चर्या है वो कैसी होगी आपको जो है न पित्व प्रकरती के लोगों को मालिश भी करना है व्यायाम भी करना है बच्चों के लिए तो सिर्फ मालिश है आपके लिए मालिश भी है व्यायाम भी है तो अब आप में कई बार कन्फ्यूजन ऐसा होगा कि व्यायाम पहले करें कि मालिश पहले करें तो बागवट जी ने क्लियर कहा है कि वात के जो रोगी है उनको मालिश पहले व्यायाम बाद में और पित्त के जो रोगी है रोगी से मतलब आप पित्त के असर में हैं तो व्यायाम पहले मालिश बाद में तो आपको व्यायाम पहले करना है मालिश उसके बाद करने अब आप पूछेंगे कितना व्यायाम करें तो आपके लिए भी नियम वही है कि जैसे ही आपके बगल म पसीना आया, व्यायाम रोग दें, उसके आगे व्यायाम ना करें, पसीना आया, व्यायाम रोग दें, वो दस मिनट में आये तो, बीस मिनट में आये तो, पचीस मिनट में आये तो, चालीस मिनट में आये तो, एक घंटे में आये तो, आपके शरीर के हिसाब से ध्यान रखें इससे ज़्यादा व्यायाम करने की कोशिश ना करें अब वो कहते हैं सबसे अच्छा व्यायाम क्या सबसे अच्छा तो आप कहेंगे जी दोड़ना तो भारत के हिसाब से ये सबसे अच्छा नहीं है भारत के हिसाब से भारत के हिसाब से ये दोड़ना बिल्कुल अच्छा नहीं है क्योंकि दोड़ते समय वात बहुत प्रबल होता है और भारत वात प्रकरती का देश है देशों की प्रकरती होती है वात प्रकरती क्योंकि गर्मी है ज्यादा इलाके में गर्मी है वात प्रकरती का देश है रुक प्रकरती का देश है इसलिए दोड़ना तो यहां बिल्कुल निशिद है दोड़ना तो नहीं रनिंग तो बिल्कुल नहीं वो ट्रेड मिल पे दोड़ें वो भी नहीं एकसरसाइजर लाके उसमें भी दोड़ें बिल्कुल नहीं वो कहते हैं कि ऐसे व्यायाम जो सलो हैं, जिन में वायू ना बढ़े, तो सबसे अच्छा उन्होंने बता सूरी नमस्कार आपके लिए, अब आप चाहें आसन के रूप में मानें, या उसको व्यायाम के रूप में मानें, तो सूरी नमस्कार आपके लिए सबसे अच्छा है, तो आप सीख लें सूरी नमसकार किसी ने सीखा है वो दूसरे को सिखा दे नहीं तो इस पर अलग से एक आप session कर सकते हैं सूरी नमसकार दूसरे कुछ व्यायाम है आपको तो व्यायाम में छोटे छोटे इस्तर पर दंडवे ठक छोटे छोटे से ज्यादा लंबी नहीं छोटी दंड बैठक हैं और चोटे छोटे इस तर के कोई भी व्ययाम जिसमें बहुत तेजी से पसीना ना निकले सीधी सी बात घर में हो तो बहुत अच्छा अब वैसे माताओं को तो वागवट जी कहते हैं कि व्यायाम की अत्रिक्त जरूरत ही नहीं है अगर वो रसोई घर के भोजन में लगी है तो बहुत सारे व्यायाम आपके वहीं हो रहे हैं जैसे चक्की चला रहे हैं तो बहुत अच्छा है सिल्बटे पे चट्नी बना रहे हैं तो बहुत अच्छा है आप कहेंगे हम करते नहीं है मैं प्रेरणा दे रहा हूं करने लगें आप मिक्सी का उप्योग कम करें सिल्बटे का ज़्यादा करें चक्की का उप्योग ज़्यादा करें mixi का उपयोग कम करें बाजार में यह electric चक्की है उसका उपयोग कम करें वो मैं पहले भी बोल चुका था अभी भी बोल रहा हूँ कि आप चक्की को चला के आटा पीसेंगे उसकी quality बहुत बहतरी नोने ही वाली है क्योंकि इसमें घर्शन कम है और घर्शन कम है न तो अनाज धीरे धीरे पिसेगा और अनाज धीरे पिसेगा तो temperature नहीं बढ़ेगा और वात वाले देश में temperature बढ़ना नहीं किसी भी चीज़ का और आप electric चक्की में पिसवाएंगे न बहुत तेज घर्शन है तो अनाज में नाश होदा जाएगा पौशिकता कम होने ही वाले है तो हाथ की चक्की का खाके देख लीजे एक रोटी और ये बिजली वाली चक्की का खाके देख लीजे एक रोटी एक ही मिनट में अंतर पता चलिए है तो अगर आप करें तो अच्छा है फिर आप कहेंगे जी चक्की मिलती नहीं मैंने चिन्नई में देखा दो लोगों को जो चक्की बना के देंगे आप अगर उनको ओर्डर दें तो पत्थर वाले लोग यहां है मैं छे दिन से यहां गूम रहा हूं सड़क पर दिखाई दिये तो सिल्बटा तो है उनके पास चक्की नहीं है क्यों नहीं है वो कहते हैं कोई लेता नहीं तो क्या बनाएं आप लेंगे तो बनाएंगे दोचार बना हुआ है तो वो भी और आपको कही ना मिले तो जरूर मुझे करें फोन तो हम कुछ ट्रक भर भराके राजिस्थान से गुजराथ से बिजवाएंगे आपके पास ट्रक भर के ही भेजेंगे तबी सस्ती पड़ेगी एक दो आएगी तो मुश्किल हो जाएगी और आप अगर राजिस्थान जाते हैं या गुजराथ जाते हैं तो एका चक्की तो साथ में भी ला सकते ना AC3 टायर में आप 60 किलो तक वजन ला सकते हैं AC2 में 100 किलो तक ला सकते हैं और слीपर क्लास में 40 किलो लाई सकते हैं तो चक्की तो बीस किलो से जादा होती ही नहीं है तो आप भी जाएं कभी राजिस्थान गुजराथ तो दो चक्की एक आदमी ला सकता है तो आप लाएंगे चक्की हाँ तो क्या होने वाला है वो जो बनाने वाले कारीगर बैठे हैं पत्थर वाले उनका कुछ रोजगार तो बढ़े कुछ रोजी रोटी चले जो अभी धीरे धीरे बंद हो रही है और उनकी रोजी रोटी अगर आपने चलाई तो मैंने आपको सबसे पहले दिन एक बात बताई थी कि आप जिंदगी के अपने सब दुख दूर करिये दैहिक दैविक भौतिक और दूसरों के दुख दूर करने में मदद करिये तो मोक्ष मिलेगा तो आपने चक्की बनाने वाले का भौतिक दुख तो दूर किया चक्की खरी दी तो पैसा तो मिला गरीबी कम हुई रोजगार बढ़ा तो भौतिक दुख भी अगर आपने कम किया तो मोक्षी की तरफ जा तो चक्की है सिल्बटा है कोशश करे तो व्यायाम की अतरिक तो जरूरत नहीं और अगर नहीं कर पा रहे हैं तो थोड़ा हलका फुलका व्यायाम आप जरूर करें और बहनों को माताओं को जो सबसे अच्छा व्यायाम है बागवट जी कहते हैं forward bending forward bending माने आगे जुकना तो जितनी बार आप आगे जुकें धियान रखें कमर से जुकें हमेशा तो जिन्दगी में कभी भी दर्द नहीं आएगा कमर का आगे कमर को छोड़कर कहीं से भी जुकेंगे तो तकलीफ है कोशिश करें कमर से जुकें जितना जुक पाते हैं वहीं तक जुकें जरूरत नही 15-20 मिनिट में पसीना आ जाएगा उतना काफी फिर उसके बाद मालिश आपको भी मालिश जरूरी है क्योंकि आपको भी कफ का असर ना बढ़े और आपका विक्रत ना हो तो आपको भी बच्चों की तरह ये बात ध्यान रखनी है कि सिर्की मालिश ज़्यादा कान की भी है और शरीर में सबसे ज़्यादा मालिश तलवे की पाउं की मालिश के बाद इसनान इसनान उसी तरह से उबटन आदी से और फिर भोजन भोजन के बाद विश्राम 20 मिनिट फिर आपका काम फिर रात्री का मने शाम को 6-7 बजे का भोजन इस तरह का नियम है पित्त वालों क और वात्वालों के लिए क्या है जिनकी उम्र 60 के उपर है उनके लिए बागवटी जी कहते हैं व्यायाम निशेद जैसे बच्चों को निशेद वैसे उनको निशेद उनके लिए मालिश बहुत जरूरी जैसे बच्चों की वैसे वात्वालों की माने बुजर्ग लोगों क मालिश बहुत जरूरी है व्यायाम से भी जादा और मालिश करते समय ध्यान रखना है सिर्ट तलवे दो चीज़े और कान भी तो मालिश आप करें व्यायाम करें तो बहुत हलका फुलका करें लेकिन ये नियम बागवट्टे जी ने नहीं बताया कि आप व्यायाम तब तक करे जब तक बगल में पसीना ना आए क्योंकि एक उम्र के बाद पसीना बहुत कम हो जाता है तो हो सकता एक गंटे तक भी ना आए और आप करते रहें ये पित और कफ वालों के लिए है सिर वात वालों के लिए तो बात वाले तो जीवन में जितने आराम से रह सका है वैसे तो बात वालों के लिए बागवट जी कहते हैं कि उनको तो एक ही काम है वो है दिशा निर्देश बुजर्गों का एक ही काम है कि घर में बैठे हैं और दिशा निर्देश दे रहे हैं ऐसा मत करो ऐसा करो ऐसा मत क भी बोलते हैं कि वात के लोगों को मूमेंट सबसे कम होने चाहिए तो ज्यादा भाग दोड़ नहीं ज्यादा इधर उधर नहीं आराम से सहजता से जितना होता है अपने शरीर को बचाते हुए उतना तो मैंने कोशिश की कि आपको एक सवा घंटे में तीनों प्रकरती के लो लेकिन निवेदन दूसरा है कि जब तक प्रश्न का सत्र चले 10-15 मिनट कोई ना उठे क्योंकि हो सकता है कि किसी ने जो प्रश्न पूछा वो आपके लिए भी बहुत काम का हो मेरे पास एक स्लिप आ गई है लिखके जरा इसको मैं बताद मनुष्य के मूत्र का महत तो क्या यह प्रश्न है कल मैंने गो मूत्र का महत तो बताया था ना तो मनुष्य के मूत्र का महत तो क्या मनुष्य का मूत्र भी औशदी के रूप में काम आता है और बागवट्ट चिकित्सा में उसके लिए दो सूत्र हैं उन सूत्रों के अनुसार आप मनुष्य मूत्र पी सकते है लेकिन उसकी एक condition है condition यह है कि आप संपूर्ण शाकाहरी होने चाहिए संपूर्ण शाकाहरी माने मास ना खाएं मदरा ना पिएं और आप यह जो हैं अंडे वंदा ना खाएं तो आप अपना स्वयम का मूत्र भी उपयोग में ले सकते हैं आपका गाय का मूत्र आसानी से उपलब्द है तो वो पिएं नहीं उपलब्द है तो आप स्वयम का मूत्र भी पी सकते हैं अब स्वयम के मूत्र में वो कहते हैं कि सबेरे सबेरे जब सोकर उठें और पहला मूत्र हो वही उपियोगी है बाकी दिन भर का नहीं उठें और पहला मूत्र अब पहले मूत्र को भी collect करने की विधी उन्होंने बताईए वो विधी क्या है कि आप मूत्र ने करना शुरू करें तो पहला थोड़ा छोड़ें शुरू का शुरू का 2-4-5 मिली लीटर 10 मिली लीटर तक छोड़ें और अंत का बिलकुल छोड़ें बीच वाला यही आप पी सकते हैं तो आप बोलेंगे किस-किस बीमारी में काम आएगा कम से कम आपका स्वयम मूत्र 100-103 बीमारियों में काम आएगा वात की बीमारियां और कफ की बीमारियों में बहुत काम आएगा पित्त की बीमारियों में भी काम आता थोड़ा कम आएगा और उसके साथ आयुरवेद की कुछ औशदियों का अगर combination करें तो वो बहुत ही अच्छा है अभी इतना ही कहता हूँ अगर विस्तार से सुनना हो तो फिर कोई एक्स्ट्रा सेशन हम करें तो अच्छा होगा जी